नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज फार्मास्यूटिक्स के बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आया हूँ जो सभी फार्मासिस्ट परीक्षा में पूछे जाते हैं और ऐसे ही प्रश्न फार्मासिस्ट की परीक्षा के लिए फार्मास्यूटिक्स से बनते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, जिससे सभी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें फार्माकोलॉजी, फार्मास्यूटिक, हॉस्पिटल फार्मेसी से रिलेटेड। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें दोस्तों, जो हैदराबाद 2018 वाले में पूछा गया है सी जी एच एस में। क्वेश्चन नंबर वन है, which of the following is the chemical constituent of gelatin. इसमें पूछ रहा है कि जो जिलेटिन का केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है इसमें से कौन सा है। प्रोटीन जो होता है वो जिलेटिन का केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, a liquid oral preparation taken as a single dose is called. अगर सिंगल डोज आप देते हैं ओरल लिक्विड ओरल प्रिपरेशन में जो सिंगल डोज दिया जाता है उसको हम कहते हैं ड्राफ्ट कहते हैं दोस्तों, रॉट कहते हैं। Question number three, P और N is commonly use Latin abbreviation in prescription writing. जो प्रिस्क्रिप्शन में पी आर एन लिखा जाता है कॉमनली, उसको हम इंग्लिश के मीनिंग में क्या कहते हैं दोस्तों? एज ए नीडेड, मतलब अगर पी आर एन लिखा है तो ये मतलब बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर थ्री का सी बी ऑप्शन होगा, sorry B option. Question number four, दोस्तों वीडियो को फुल स्क्रीन करके देखेंगे तो एक एक आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आएगा। Question number four, which type of suppository are called series. इसमें पूछ रहा है कि जो सेसरीज होता है ये किस टाइप का सपोजिटरी है, वेजाइनल सपोजिटरी है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार का डी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, surgical dressing and fabrics can be autoclave at a temperature. इसमें पूछ रहा है जो सर्जिकल ड्रेसिंग होता है और फैब्रिक्स होता है वो ऑटोक्लेव में कितने टेम्परेचर पर होता है। यह होता है दोस्तों 121 डिग्री सेंटीग्रेड से 122 डिग्री सेंटीग्रेड पर 15 मिनट तक। क्वेश्चन नंबर पाँच का बी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर छः, storage condition for dried plasma. जो ड्राइड प्लाज्मा होता है उसका स्टोरेज कंडीशन क्या होना चाहिए? ये वेल क्लोज्ड कंटेनर होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का B option. Question number seven, a resin of animal origin. इसमें पूछ रहा है जो रेजिन है किस एनिमल ओरिजिन से मिलता है, सैलेक जो होता है उसी से मिलता है। क्वेश्चन नंबर सेवन का B option. Question number eight, all tie the all the particles passes through a sieve number 44 and not more than 40% through a sieve number 85 called है। जिसमें पूछ रहा है कि जो हमारा सीव जो छलनी होता है वो छलनी नंबर 44 जो है उससे पास हो जाए लेकिन चालीस परसेंट ना पास हो पाए, वो चालीस परसेंट और किससे पास हो, सीव नंबर 85 से, उसको हम कौन सा पार्टिकल बोलते हैं दोस्तों? मॉडरेट फाइन पार्टिकल जो होते हैं उसको कहते हैं। Question number nine, one teaspoon full, full जो चम्मच होता है वो कितने एम एल का होता है? चार एम एल का। Next question, which one of the following dryer is known as lyophilizer. Lyophilizer जो होता है ड्रायर, उसको हम फ्रीज ड्रायर भी बोलते हैं दोस्तों। Next question, sterilization by autoclave, question number ग्यारह है। स्टरलाइजेशन बाय ऑटोक्लेव जो होता है वो मॉइस्ट हीटी हीट स्टेरिलाइजेशन के लिए हम करते हैं। जो ऑटोक्लेविंग होता है मॉइस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन के लिए यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, diatomaceous earth is the other name is kieselguhr. Diatomaceous जो होता है अर्थ, उसको हम कैसीगर नाम से भी जानते हैं, कैसीगर नाम से। क्वेश्चन नंबर बारह का डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर तेरह, the working principle of hammer mill. है पर हैमर मिल का वर्किंग प्रिंसिपल पूछ रहा है। जो हैमर मिल होता है वो इम्पैक्ट करने के काम में आता है, कोई भी पार्टिकल होती है उसको इम्पैक्ट करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह का ए ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर चौदह, पार्टिकल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप और bottom of a tablet is known as. जो जो पार्टिकल जो होता है टैबलेट में उसको टॉप और बॉटम दोनों पर जो रिमूवल टाइप का होता है उसको हम कैपिंग बोलते हैं। जैसे पंच और डाई के डिफेक्टिव के कारण कैपिंग आने लगती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, टैबलेट और design to exert local effect in throat. जो टैबलेट जो डिजाइन होता है वो थ्रोट के लिए जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? लोजेंज बोलते हैं, लोजेंजेज बोलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह, enteric coated tablet are design to release medicament in. जो एंट्री कोटेड टैबलेट होता है वो पूछ रहे हैं इसमें कि डिजाइन जो होता है उसके मेडिकामेंट में किस मेडिकेमेंट मेडिकामेंट में हम एंट्री कोटेड टैबलेट को यूज करते हैं, ये जो रिलीज होता है किससे? स्मॉल इंटेस्टाइन से। क्वेश्चन नंबर सत्रह, dryer used for the production of milk powder. Milk powder जो होता है उसमें पूछ रहा है कि किस ड्रायर से हम मिल्क पाउडर का प्रोडक्शन कर सकते हैं, स्प्रे ड्रायर से। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, chemical composition of asbestos. Asbestos का केमिकल कंपोजिशन है एलुमिनो सिलिकेट। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एक कैटायनिक सरफेक्टेंट इज, इसमें पूछ रहा है कि इसमें कैटायनिक सरफेक्टेंट कौन सा है? सेट्रीमाइड जो होता है वो कैटायनिक सरफेक्टेंट होता है। और इसमें जो और सब हैं, पॉलीसार्बेट 18 ये एनायनिक सरफेक्टेंट है, सोडियम डिकोनेट ये भी जो है आयनिक सरफेक्टेंट है, सार्बिटॉन मोनोलेट ये भी आयनिक सर्फेक्टेंट है। कैटायनिक सर्फेक्टेंट सेट्रीमाइड है। क्वेश्चन नंबर बीस, which type of mill is used for grinding sulphonamide drug. इसमें पूछ रहा है कि हम किस टाइप का मिल हम यूज करते हैं सल्फोनामाइड ड्रग को ग्राइंड करने में। फ्लूइड एनर्जी मिल जो होता है वो सल्फोनामाइड ड्रग को ग्राइंड करने में हम यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, दोस्तों अभी यह क्वेश्चन रिपीट हुआ था। One full teaspoon means, अगर चार एम एल और पाँच एम एल दिया है तो आप पाँच एम एल या चार एम एल ही लगाएंगे। One tea full teaspoon means होता है पाँच एम एल। क्वेश्चन नंबर बाईस, tablet design to exert a local effect in the throat are called. ये भी रिपीट हो गया है दोस्तों क्वेश्चन, ये कोल्हापुर वाले डी डी एच एस में एग्जाम में पूछा गया था। ये भी लोजेंजेज होगा जो थ्रोट के लिए होता है, लोकल इफेक्ट लोजेंजेज बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, a resin of animal source. ये भी देखिए दोस्तों क्वेश्चन रिपीट हो गया है, ये अक्सर रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। A resin of animal origin, shellac जो होता है वो एनिमल ओरिजिन से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, नॉर्मल सैलाइन सलूशन कंटेन। इसमें पूछ रहा है नॉर्मल जो सैलाइन सलूशन है वो कितना point nine percent sodium chloride होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीसवां है, dryer use production of milk powder. देखिए दोस्तों कोलका कोल्हापुर वाले डी डी एच एस में क्वेश्चन रिपीट हुआ है। ये भी मिल्क पाउडर में ड्रायर जो यूज करते हैं वो है spray dryer. Next question, question number छब्बीस है, in the paediatric dose calculation children in the first twenty eight days of birth come under the class of first twenty eight days हम उसको क्या बोलेंगे दोस्तों, नियोनेटल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, व्हाट इज एन इमल्सन. इसमें पूछ रहा है कि इमल्सन जो होता है इसमें से कौन सा जो है, है mixture of two immiscible solution. जो इमल्सन होते हैं दो इमिसिबल सोल्यूशन का जो मिक्सचर होता है उसको हम इमल्सन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, व्हाट इज एन इनहेलर. इसमें पूछ रहा है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा इनहेलर है। इनहेलर जो होता है दोस्तों वो लंग्स वाले जो पेशेंट होते हैं जैसे सांस वास फूलने के लिए में यूज किया जाता है। Drug delivery by a device directly to lung, मतलब ये पूछ रहा है ऐसा डिवाइस जो है जो डायरेक्टली लंग को डिलीवर मिलता है ड्रग जो है, इनहेलर उसको बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, the Wurster process can be used, जे यह पूछ रहा है वर्स्टर प्रोसेस जो होता है ये किसमें यूज किया जाता है? टैबलेट के कोटिंग में यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस, colloid particle have type of rheology. इसमें पूछ रहा है कि जो कोलॉइडल पार्टिकल होते हैं ये किस टाइप का रियोलॉजी है? नॉन न्यूटोनियन फ्लो के थ्रू होता है दोस्तों, ये non colloidal particle non Newtonian flow के थ्रू टाइप का रियोलॉजी है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, Kelvin equation is related to the, इसमें पूछ रहा है जो केल्विन इक्वेशन होता है वह किससे रिलेटेड है? पोर साइज एनालिसिस से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, solid fat index S F I जिसको बोलते हैं दोस्तों, सॉलिड फैट इंडेक्स यह डिटरमाइंड किस चीज़ के लिए हम करते हैं और यह किस चीज़ में यूज भी करते हैं? डायल्टोमीटर के लिए। दोस्तों अक्सर ये पूछा जाता है क्वेश्चन, सॉलिड फैट इंडेक्स, तो ये डायल्टोमीटर के यूज को डिजाइन करने के लिए हम यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, Rauwolfia and Glycyrrhiza can be size reduce. पूछ रहा है कि हम राउल्फिया और ग्लिसराइजा को की साइज को हम किससे रिड्यूस करते हैं? तो कटर मिल से किया जाता है दोस्तों, क्योंकि राउल्फिया आप जानते ही हैं और ग्लिसराइजा भी जो होता है उसको भी वो कटर मिल से ही हम इसको रिड्यूस करते हैं उसकी साइज को। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, which of the following dose from is which of the following dosage form is suitable for moisture sensitivity drug. इसमें पूछ रहा है कि कौन सा जो इसमें डो, डोजेज फॉर्म है जो मॉइस्चर सेंसिटिविटी को के लिए सूटेबल है, तो वो है दोस्तों कैप्सूल। ये मॉइस्चर नहीं लेता है, कैप्सूल जो होता है वो मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता। टैबलेट हुआ, ऑइंटमेंट हुआ, ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, efficiency of a filter use for sterilization determined by. इसमें पूछ रहा है कि जो हम स्टेरलाइजेशन के लिए फिल्टर यूज करते हैं उसकी इफिशियंसी और कैसे होती है और किससे हम डिटरमाइंड करते हैं, तो ये पोरोसिटी से हम डिटरमाइन करते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, milk of magnesia is a preparation containing between seven to eight point five percent of. जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होता है वो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, जिस परसेंटेज पे ये पूछ रहे हैं दोस्तों, seven to eight point five percent पे। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, light liquid paraffin Indian pharmacopoeia and liquid paraffin Indian pharmacopoeia is differentiated by their. ये पूछ रहे हैं कि लाइट लिक्विड पैराफिन और लिक्विड पैराफिन जो है इसको हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, तो इसको हम काइनेटिक विस्कोसिटी से ही हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, roller compactor is used in large scale for granulation. ये पूछ रहा है कि ड्राई ग्रेनुलेशन के लिए हम रोलर कंपैक्टर लार्ज स्केल पर हम यूज करते हैं, ड्राई ग्रेनुलेशन के लिए रोलर कंपैक्टर जो होता है।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस, ऑस्मोटिक पैलेट और एक्सटेंसिवली यूज्ड एज, इसमें पूछ रहा है जो ऑस्मोटिक पैलेट हो, पैलेट से होते हैं वो एक्सटेंसिवली हम यूज करते हैं कंट्रोल्ड रिलीज के लिए। क्वेश्चन नंबर चालीस, disposable syringe are made up of, इस जो हम डिस्पोजेबल सिरिंज यूज करते हैं दोस्तों वो पूछ रहा है कि किस चीज़ से बना होता है। ये ट्रांसपेरेंट पॉलीस्टाइरीन से होता है। जो हम सिरिंज यूज करते हैं दोस्तों, डिस्पोजेबल सिरिंज, आजकल जो होता है डिस्पोवैन वगैरह जो होता है सिरिंज, ये किस चीज़ का बना होता है ये चीज़ में पूछा जा रहा है। तो ये ट्रांसपेरेंट पॉलीस्टाइरीन का होता है, बहुत पीछे पूछा जाता है दोस्तों क्वेश्चन ये। तो दोस्तों आज के वीडियो में फार्मास्यूटिक्स के 40 बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हमने बताए हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं वीडियो बनाने में अच्छा लगता है मुझे अगर आप लाइक कर देते हैं। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे सभी वीडियो आपको मिलते रहें। मैं बहुत से video pharmaceutics, hospital pharmacy, clinical pharmacy सभी से रिलेटेड बनाया हूँ। तो धन्यवाद दोस्तों।